हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और प्लीज़ चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आज इस वीडियो में बताऊंगा मैं आपको बेस्ट स्टॉक्स के बारे में। और जो आज की जो हमारी कंपनी है उस वो उसके दो बिजनेस मॉडल हैं, एक है पावर और दूसरा है माइनिंग। यानी कि ये पावर तो बनाती है तीन तरीके से, एक तो कोल से, कोयले से, दूसरा सोलर से और तीसरा विंड से। और माइनिंग करती है कोल की, तो कोल की माइनिंग करती है और पावर भी कोल से बनाती है और विंड से बनाती है और सोलर से बनाती है। तो इस कंपनी के जो अभी प्राइस है उसमें बहुत ज़्यादा अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। उसका एक रीज़न है कि इसने जो क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किए हैं वो भाई साहब बहुत ज़्यादा बेहतर हैं, बहुत ज़्यादा इसने ग्रोथ मिल की है क्वार्टरली रिजल्ट के अंदर। तो पहले हम इसके फंडामेंटल्स देखेंगे कंपनी के, फिर फाइनेंशियली देखेंगे और उसके बाद रिटर्न्स के बारे में बात करते हैं। तो पहले मैं आपको इसके पी एंड एल यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस को दिखाता हूँ किस तरीके का है। तो उसके बाद मैं आपको क्वार्टरली रिजल्ट दिखाऊंगा, आप खुद समझ जाएंगे कि कंपनी ने कितनी ज़्यादा ग्रोथ की है। तो यहाँ पर पी एंड एल यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस है। अगर यहाँ पर हम मैं सेल्स के बारे में बात करता हूँ, ये देखो सेल्स है, तो देखो मार्च 2020 में इसे चौदह सौ कितने का, चौदह सौ उनचास करोड़ का इसको सेल्स हुई थी, लेकिन मार्च 2021 में इसको डाउन हुई 1326 करोड़। अगर pro optimum profit operating profit के बारे में बात करें तो ये कितना था मार्च 2020 में 126 करोड़, और फिर इसको मार्च 2021 में 10 करोड़, यानी घाटा हो गया इसको। अब बात करते हैं हम इसके नेट प्रॉफिट की। तो 2000 मार्च 2020 में 146 करोड़ इसको प्रॉफिट हुआ था, लेकिन मार्च 2021 में 39 करोड़ का इसको घाटा हुआ। और ईपीएस की बात की जाए तो ईपीएस भी आप देख ले तो ईपीएस की ये ईपीएस था चार रुपये इकसठ पैसे मार्च 2020 में, लेकिन इसको घाटा हो गया और कितना चला गया माइनस में एक रुपये चौबीस पैसे। तो ये था इसका पी एंड एल जो कि बहुत ही ज़्यादा बेकार है। लेकिन अगर मैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट आपको दिखाता हूँ तो जितनी ज़्यादा बेकार है उतनी अच्छा इसने ग्रोथ भी किया है क्वार्टरली रिजल्ट, और उसी वजह से इसके स्टॉक में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर सेल्स की बात की जाए तो ये देख सकते हो सितंबर 2021 में चार सौ बावन करोड़ का इसको इसकी सेल्स हुई थी, लेकिन दिसंबर 2021 में 725 यानी चार सौ चार सौ बावन से 725 पहुंच गया।
एक ही क्वार्टर में। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात की जाए तो कितना था, 26 करोड़ सितंबर 2021 में, और दिसंबर 2021 में 201 करोड़, 26 से 201 करोड़। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात की जाए तो 49 करोड़ था जो 220 करोड़ हो गया। और अगर नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो 40 करोड़ था जो बढ़कर हो गया 150 करोड़। और अगर ईपीएस की बात की जाए तो एक रुपये सत्ताईस पैसे था जो बढ़कर हो गया चार रुपये इकहत्तर पैसे। तो आप इसका क्वार्टरली रिजल्ट देख लेना अच्छी तरह और पी एंड एल देख लेना। तो क्वार्टरली रिजल्ट में बहुत ही ज़्यादा सुधार देखने को मिला है और प्रॉफिट एंड लॉस इसके बहुत ही कमज़ोर थे, तो इसी वजह से इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है। और अगर इसके प्रोस और कॉन्स के बारे में बात करते हैं, प्रोस और कॉन्स के बारे में, तो company is almost debt free है। Stock is trading zero point nine two of its book value और company is expected to good quarter, काफ़ी अच्छे क्वार्टर में है। और company has maintain a healthy dividend pay out. Cons के बारे में बात करते हैं तो the company has delivered poor sales growth 2.38 last five years में और company has low return on equity 6.43 last three years. और इसके जो ग्राफ आप देख सकते हो प्राइस का किस तरीके का इसमें रिटर्न्स देखने को मिला है वन ईयर्स के अंदर, बहुत ही ज़्यादा है और वॉल्यूम भी बढ़ा है इसका। फंडामेंटली देखा जाए तो मार्केट कैप है three thousand nine hundred twenty seven crore का और जो स्टॉक का पीई बहुत अच्छा है 8.85 और return of capital employed 1.27 और डेट इस पर ओनली 30 लाख का है। नेट प्रॉफिट 46.7 करोड़ है और रिटर्न ओवर वन ईयर्स में 105 और क्वार्टरली प्रॉफिट आप देख सकते हो five five thousand five hundred twenty eight percent quarterly profit. और ग्रोथ फैक्टर के बारे में बात की जाए तो 50% इसमें ग्रोथ है। और अगर इसके रिटर्न ऑफ इक्विटी की बात की जाए तो 8.24% है और प्रोमोटर की होल्डिंग 74 है। फ्री कैश फ्लो इसके पास बहुत है, 4293 करोड़ का। तो एक तरह की ये बहुत ही अच्छी कंपनी है और डिविडेंड यील्ड बहुत कम दे रही है, point one six, point zero, zero point one six और ई पी एस एक रुपये वन पॉइंट फोर सेवन और डेट टू इक्विटी जीरो है और क्वार्टरली सेल्स इसका 120% बढ़ा है। तो जो अभी कंपनी का जो नाम है वो है, मैं आपको दिखा सकता हूँ, Gujarat mineral development corporation limited, ये है कंपनी का नाम। और अभी इसकी जो करंट प्राइस चल रही है वो एक सौ चौबीस रुपये चल रही है, वन ट्वेंटी फोर और five point two zero percent की इसमें वृद्धि देखने को मिली है। बात करें इसके अगर फाइनेंशियली की, तो फाइनेंशियली देखो, फाइनेंशियली की बात करते हैं तो ये पूरी वैल्यू थाउजेंड करोड़ में है। तो 2018 में इसको प्रॉफिट हुआ था साढ़े तीन सौ करोड़, 2019 में 220 करोड़ और 2020 में इसको डेढ़ सौ करोड़ और 2021 में 40 करोड़ का घाटा हुआ। ये पूरा ईयर वाइज है, लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट आपने देखे थे बहुत अच्छे थे। तो ये ईयर्स में तो इसको घाटा हुआ था, लेकिन क्वार्टरली बहुत ज़्यादा अच्छा है। और अगर इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट के बारे में बात करें तो इन्वेस्ट इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टॉक्स है। रिटर्न्स एफडी के वर्सेस थोड़े कम है, डिविडेंड भी सही दे रही है और एंट्री पॉइंट भी बहुत अच्छा है और कोई भी इस पर रेड फ्लैग नहीं है। बात करते हैं इसके रिटर्न्स के बारे में। तो वन मंथ में इसने जो रिटर्न दिया है वो फिफ्टी नाइन परसेंट तक का दिया है। वन मंथ के अंदर फिफ्टी नाइन परसेंट जो सेवेंटी थ्री था और लो और हाई गया एक सौ बाईस रुपये तक। और वन ईयर्स के बारे में बात करें तो वन ईयर्स में इसने एक सौ पाँच परसेंट तक का रिटर्न दिया है वन ईयर्स में, और इक्यावन रुपये का था, एक सौ बाईस तक हाई गया था। और अगर इसके मैक्सिमम की बात करते हैं तो मैक्सिमम में इसने बहुत अच्छा रिटर्न दिया है, सोलह सौ अड़तालीस परसेंट तक का रिटर्न दिया है मैक्सिमम में, सोलह सौ अड़तालीस परसेंट, और जो दो रुपये बयालीस पैसे का था और तीन तीन सौ सोलह रुपये हाई गया था। तो ये था Gujarat minerals and development corporation. तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ये क्वार्टरली रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इसलिए इसमें अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। Thank you so much video देखने के लिए।